हाल ही में 2023 में क्रिप्टो को अपनाने के लिए सातवें बड़े राष्ट्र के रूप में कौन उभरा है? आपके ऑप्शन है ए भारत, बी चीन, सी अमेरिका, डी अफ्रीका। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है भारत। जी हाँ, भारत इसका सही उत्तर है। हाल ही में क्रिप्टो को अपनाने के लिए भारत जो है सबसे सातवें सबसे बड़े राष्ट्र के रूप में उभरा है। ठीक है, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर दो, हाल ही में किस राज्य सरकार ने यमुनोत्री धाम में तीन दशमलव तीन आठ किलोमीटर लंबे रोपवे के निर्माण के लिए समझौता किया है? आपके ऑप्शन है A Uttarakhand, B Uttar Pradesh, C Karnataka, D Rajasthan. तो इसका सही उत्तर है ए उत्तराखंड। जी हाँ, उत्तराखंड सरकार ने यमुनोत्री धाम में तीन दशमलव तीन आठ किलोमीटर लंबे रोपवे के निर्माण के लिए समझौता किया है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, जो कि तीसरा प्रश्न है, हाल ही में कौन सा मेट्रो पहला वर्चुअल शॉपिंग ऐप लॉन्च करने जा रहा है? जी हाँ, हाल ही में कौन सा मेट्रो पहला वर्चुअल शॉपिंग ऐप लॉन्च करने जा रहा है? आपके ऑप्शन हैं Kolkata metro, Delhi metro, Lucknow metro या जयपुर मेट्रो। तो इसका सही उत्तर है दिल्ली मेट्रो। जी हाँ, दिल्ली मेट्रो जो है वो अपना खुद का शॉपिंग ऐप लॉन्च करने जा रहा है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर चार है, हाल ही में भारत और कौन सा देश तेल और गैस क्षेत्र पर समझौते के लिए तैयार हुआ है? प्रश्न है, ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है, भारत और कौन सा देश, दूसरे देश का नाम बताना है। आपके ऑप्शन है जमाइका, गुयाना, सऊदी अरब और रूस। तो इसका सही उत्तर है गुयाना। गुयाना जो है भारत के साथ तेल और गैस समझौते पर राजी हुआ है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। पांचवा प्रश्न, हाल ही में मुंबई चर्च गेट स्टेशन का नाम बदलकर क्या किया जाएगा? आपके ऑप्शन हैं C D Deshmukh station, Bala Saheb Thackeray station, Pandit Deendayal Upadhyay station या अरुण जेटली स्टेशन। तो इसका सही उत्तर है C D Deshmukh station. C D Deshmukh station किया जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, जो कि छठा प्रश्न है, हाल ही में किसने एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2022 का खिताब जीता है? आपके ऑप्शन हैं प्रणव जिंदल, नंबर दो पे है सज्जन जिंदल, गौतम अडानी या पराग अग्रवाल। तो इसका सही उत्तर है सज्जन जिंदाल। जी हाँ, सज्जन जिंदाल जो जे एस डब्ल्यू के अध्यक्ष भी हैं, डायरेक्टर हैं, उन्होंने हाल ही में एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2022 का खिताब जीता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में जारी 2023 अंतर्राष्ट्रीय आईपी सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा है? आपके ऑप्शन है रूस, चीन, भारत या अमेरिका। तो इसका सही उत्तर है अमेरिका। जी हाँ, हाल ही में जो सूची जारी की अंतर्राष्ट्रीय आईपी सूचकांक की 2023 की, उसमें अमेरिका पहले नंबर पर रहा। और आपको हम बता दें कि अपना देश भारत तैंतालीसवें नंबर पे है। इस सूची में भारत का स्थान तैंतालीसवें पर है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। हाल ही में किसने खेल आधारित शिक्षण संस्थान जादुई पिटारा का परिचय दिया है? खेल आधारित शिक्षण संस्थान जादुई पिटारा का परिचय किसने दिया है? आपके ऑप्शन हैं जेपी नड्डा, धर्मेंद्र प्रधान, अनुराग ठाकुर या नरेंद्र मोदी। तो इसका सही उत्तर है धर्मेंद्र प्रधान। जी हाँ, धर्मेंद्र प्रधान जी जो हैं, इन्होंने जादुई पिटारा नामक शिक्षण संस्थान का परिचय दिया है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किस देश में पहली बार भारतीय पनडुब्बी आईएनएस सिंधु केसरी, आईएनएस सिंधु केसरी डाक की गई यानी भेजी गई? तो ऑप्शन है मलेशिया, बांग्लादेश, इंडोनेशिया या यूक्रेन। तो इसका सही उत्तर है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया को भारत की आईएनएस सिंधु केसरी डाक की गई। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, दसवें प्रश्न की ओर। हाल ही में अमेज़न किस देश में open network for digital com commerce ONDC network में शामिल हुआ है? आपके ऑप्शन है अमेरिका, चीन, भारत या उत्तर कोरिया। तो इसका सही उत्तर है भारत। भारत में अमेज़न जो है वो ओएनडीसी नेटवर्क में शामिल हुआ है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में उबर ने पच्चीस हजार ईवीएस यानी इलेक्ट्रिक व्हीकल को प्लेटफॉर्म पर लाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? उबर एक कंपनी है जो हमें विभिन्न प्रकार की टैक्सी सेवाएँ उपलब्ध कराती है। तो ऑप्शन है आपके हुंडई, टाटा मोटर्स, यामाहा या अडानी नेटवर्क। तो इसका सही उत्तर है टाटा मोटर्स। उबर ने टाटा मोटर्स के साथ पच्चीस हजार ईवीएस का समझौता किया है। आगे बढ़ते हैं।
अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, हाल ही में भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट कहाँ लॉन्च किया गया है? आपके ऑप्शन है गुजरात, तमिलनाडु, गोवा या बंगलुरु। तो इसका सही उत्तर है तमिलनाडु। तमिलनाडु में भारत का पहला हाइब्रिड रॉकेट लॉन्च किया गया। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में आरटीआई से जारी डाटा के अनुसार कितने प्रतिशत मतदाताओं ने आधार को वोटर आईडी से लिंक किया है? आपके ऑप्शन है चालीस प्रतिशत, साठ प्रतिशत, नब्बे प्रतिशत या शत प्रतिशत यानी हंड्रेड परसेंट। तो इसका सही उत्तर है बी यानी साठ प्रतिशत। साठ प्रतिशत मतदाताओं ने अपने आधार को वोटर आईडी से लिंक किया है। ये आरटीआई से प्राप्त डाटा है। अगला प्रश्न है, हाल ही में कहाँ विश्व पुस्तक मेला 2023 आयोजित किया जा रहा है? आपके ऑप्शन हैं नई दिल्ली, जयपुर, बंगलुरु, लखनऊ, बंगलुरु। तो इसका सही उत्तर है नई नई दिल्ली। नई दिल्ली में एक जगह है कनॉट प्लेस, वहाँ पे विश्व पुस्तक मेला आयोजित किया जा रहा है। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। ऐसे ही प्रतिदिन जीके के वीडियो देखने के लिए इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।